सियासी और माशी मसाइल का हर सिर्फ एलेक्शन है सदर तहरीके अंसाफ परवे जिला ही कहते हैं एलेक्शन हो गए तो पंजाब में नून लीग की सियासी मौत होगी पीडियम की सियासत दफन हो जाएगी शहबाश शरीफ आटा स्टन्ट से अवाम को बेवकूफ नहीं बना सकते शहबाश शरीफ कौम को भी अपनी तरह भीकारी बनाना चाहते हैं निग्रा वजीराल पंजाब मौसी नकभी की ताइनाती के खिलाब शेख रशीद की तर्खास मुस्तरत लाहूर हाई कोट के जस्ट शाहिद करीम ने शेख रशीद की तर्खास पर महफूस पैस्ता सुना दिया दुरान समात अगालतने रिवाकस दिये, इलेक्शन कमिशन के पास निग्रान वजीराला की तकर्षी के लिए मुकमल अख्तयार है इलेक्शन कमिशन एक आईनी इधारा है और आईन के तहर पहесть काम करता है, मतव随का तोर पर निग्रान वजीराला की तकर्रेई की गए तोहीन आईन भी है आईन की खिलाफ फर्दी भी है हम अलेक्शन कमिशन के डुमेन में मुदाखलत नहीं करते हम सुप्रीम कोट के डुमेन में मुदाखलत नहीं करते अलेक्शन कमिशन का काम है अलेक्शन कराना सुप्रीम कोट और अद्लिया का काम है इनसाफ देना रोसो में भी एरकान ने पार्लिमेंट का घुसाद धंडा ना पड़ा, पार्लिमेंट के मुझतरका इश्लास में पीटियाई और पीडियम आमने सामने, एक दूसरे के खिलाफ शतीद नारे बासी, एवान मचली बासार बन गया, मौलना असत महमूद की तक्रीर के दारा, पी सुप्रेम कोर्ट का काम इनसाफ देना है, मुदाखलत करना नहीं, पीटाय के सेनेटर वसीम शेहसाद ने कहा, इलक्षन कमिशन ऐस सुप्रेम कोर्ट ने फैसले की नाफी की, कौम रमजान के चांद के पे थी इलेक्शन कमिशन ने रात को चान चड़ा दिया मुझतर का इजलास दस एपरिल टेक मौल तवी असान नियाजी पुलिस के चकरों में चकरा गए कोईटा से लहूर अब कराची जाएंगे लहूर की एटी सी में पेशी अदालत ने दो रोजार हदारी रिमांट पर करा एदारों को मुखाटिब करके धंगा है एक दिन के लिए इस्तामबाद के हदूद में कवरिश पर पबंदी लगाए गए बाबंदी कानून नाफिस करने वाले एदारों के खत्त में तनाजर में लगाए गए मुफाटिब का हसूल वबाले चान हर तरफ बदनस्बी धक्के और तस्दीम पिंडी भटिया में मुफाटिब पॉइंट पर जाना आजब बन गया शदीद हकम पेल के बाइस मतादित खवातीन की हालत गयर एक का बाजू चूट किया इंतिजामिया का फ्री आचा फराहमी बंद करने का एलान शेख उपुरा के मरकस पर बेनजीर इंकम स्पोर्च प्रोग्राम का सिस्टम की बैठ किया हजारों शेहरी परेशान पिशावर में मुफाटिब के ट्रक पर अवाम ने धावा बोल दिया चलते ट्रक से थेला उतार लिया जिसके हाथ जितने थेले आए वो ले गया लगिस्तान की तारीख में एक पहला मौका है कि इस तरह का मनसूबा उसको लॉंच किया गया कि फ्री आटा माजी में हम यानि सबसडाइज आटा हर दुकान पे देते थे लेकिन इस दफ़ा ये तैह हुआ कि फ्री आटा दिया जाए और ये एक बहुत बड़ा चैलिंज जादे खुद एक बहुत बड़ा चैलिंज है मज़रियासम करावल पिंडी के आटा फराहमी सेंटर का दौरा शेहियों से मुलाकात की और उनके मसाइल सुने जहबाज जरीफ के आवाम के मसाइल फौरी हल करने की यकीन देहानी जहरियों को बार बार तकलीफ से बचाने के लिए एक ही बार तीस किलो आटा फराहम करने की हिदायत कहा मुफद आटे की फराहमी चैलेंज है तारीख में पहली बार ऐसा किया जा रहा है दस करोड के करीब अफराद मुफद आटा स्कीम से मुस्तफीद हो रहे है नेगरान वजीर आला पंजाब मोसिन अकवी का लहौर में मौटल बाजार का तारा ठोकर नियास बेक के मौटल बाजार में शहरियों ने शिकायात के अमबार लगा दिये बेनजीर इंकम स्पोर्ट प्रोग्राम में रेजिस्ट्रेशन ना होने की शिकायात मौसिन अकवी का कहना था कि शहरियों को तारीख साथ रिलीव पैकेश दिया जा रहा है इज़त के साथ आटा फराहम किया जा रहा है बदनजी की शिकायात पर फौरी एक्शन लिया जाएगा